दिनकर dinkar भाई का प्रागट्य दिन मनाने के लिए हिंदी में बोलूँ कि छे नहीं हिंदी भाषी। dinkar भाई का प्रागट्य दिन मनाने के लिए और यहाँ दो महीने से हमारे राजू भाई, हितेन भाई, अरुण भाई, जस्मीन भाई, विजय स्वामी और गजेंद्र भाई सब जो विचरण कर रहे हैं उनके साथ जुड़ने के लिए हम भी यहाँ आए। आने के पहले हमारे वहाँ हमारे योगिनी बेन की तबीयत अच्छी नहीं थी, इसलिए दो सोच चल रही थी। हमारे अरुण भाई को तो बोला भी कि पहले सोचा कि जल्दी आ जाए यहाँ, मगर बाद में ऐसा सोचा अरुण भाई तो बहुत सालों के बाद यहाँ आए हैं और यहाँ भी वो सब जगह में सब भक्तों को मिले और पूरी अपनी यात्रा कंप्लीट करे, इसके लिए सभी ने मिल के धुन की वहाँ। और बाद में ऐसा सोचा भले अरुण भाई सब ने बोला, हरकचंद भाई ने, फिर योगिनी बहन ने स्वयं बोला नहीं अरुण भाई को बुलाना मत, उनको वहाँ ही रहने दो। तो फिर ये रहे। बाद में मैं सोच रहा था कि मैं क्या करूँ, फिर बापू ने बताया कि मैं यहाँ रहता हूँ, आप बांधा नहीं जी जाके आओ। तो वो भी वहाँ सब, हम भी यहाँ धुन करेंगे पहले पाँच मिनट, हमारे उन वहाँ सब ठीक रहे, सबका अच्छा रहे और सबको आनंद रहे। तो पहले हम पाँच मिनट धुन करते हैं सब मिलके के लिए और उनको सब मेरा भावना देते हैं वहाँ। swaminarayan नारायण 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 swaminarayan नारायण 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 swaminarayan swaminarayan नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायम नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण swaminarayan नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण नारायणम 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 नारायण सहजान स्वामी maharaj. बस बहुत बहुत हम यहाँ आनंद करने वाले हैं। मेरे विजय स्वामी भी अभी 21 तारीख से नहीं, 21 तारीख से यहाँ भागवत की कथा उनका हर रोज शाम को लाभ देने वाले। 21 तारीख से 26 27 तारीख तक तो हर रोज आप सब लोग आना शाम को।
उनका जो भागवत कथा करते हैं उनका swaminarayan के साथ बहुत संबंध होता है। हमने जब भी भागवत की कथा करी बॉम्बे में, तभी हम swaminarayan भगवान के, ऐसे swaminarayan के संत भागवत की कथा करने वाले हैं, ऐसा सब अनाउंस किया था। तभी एक भक्त जो भागवत की कथा में बहुत जुड़े हुए थे, अपने जगत भाई किला वाले, वो आए थे और उसको मिलने को गए थे। हम बोले कि हम तो पहली बार कर रहे हैं, तो आप थोड़ा गाइडेंस दो। तो बोलते आपकी भागवत की कथा में कौन लोग आएंगे, कितने लोग आएंगे आप एक्सपेक्ट करते हो? तो हमने बोला कि होएंगे 400-500 लोग तो आएंगे, क्योंकि वर्किंग डे में आना मुश्किल होता है। फिर भी हमने ऐसा बताया। तो बोलते हैं अगर swaminarayan के संत कथा कर रहे हैं भागवत की और उसमें 400 आदमी आए, 400 भक्त लोग आए, तो वो तो बहुत है, क्योंकि <laughs> swaminarayan के संत ऐसी भागवत की कथा करे वो बहुत, बोलते वैष्णव लोगों को इतना ये नहीं होता है और जनरल समाज कम आता है। मगर हमने देखा कि वो भागवत की कथा में करीब करीब 600-800 लोग आते थे हर रोज, और वर्किंग डे में भी सब लोग ने लाभ लिया था। ऐसा ही ये इधर जो 6-7 दिन का लाभ है, अभी हम दोपहर को बैठे थे उनके साथ तो बता रहे थे कि हमें 6-7 दिन का ऐसा ऐसा सब प्रोग्राम करना है। मैं बोला बहुत अच्छा, आप इसी तरह से करो। उसमें swaminarayan भगवान के बारे में और kakaji और सभी संतों के बारे में भी वो थोड़ी-थोड़ी बातें करेंगे। हरिप्रसाद स्वामी जी, पप्पा जी, सबके जिसकी हम शताब्दी मना रहे हैं उसके बारे में भी बातें होएगी। तो बहुत बढ़िया लाभ मिलने वाला है। तो हम भी उसके स-, उसमें लाभ लें और सच्चे अर्थ में ये सब प्रोग्राम बन रहा है। पहले वसी भाई आए, फिर अभी बाद में ये सब भाइयों आए, फिर अभी हम सब निकल रहे हैं उसके लिए। ये सब 2016 में जो शिकागो में kakaji पप्पा जी की शताब्दी मनाने का हमने जो आयोजन किया है उसके सपोर्ट में है, वो एक्टिवेट करने के लिए है सबको, और हमें वो कार्य में जुड़ना है।
अभी कैसी तरह से जुड़ना, बहुत लोगों को ऐसी भावना होती है कि kakaji पप्पा जी की शताब्दी है, हमारे इंडिया में तो बहुत लोग बोलते हैं ये, ये फंक्शन है तो हम क्या करें, हमें क्या करना है वो बताओ। अभी drama होता है या तो कोई ना कोई प्रवृत्ति होती है, कोई कार्यक्रम होता है, उसमें जो थोड़े लोग जॉइंट होते हैं, मगर बाकी सब लोग क्या करें, सबके लिए कुछ ना कुछ करना, ऐसी भावना होती है। इसलिए सबको ऐसा होता है कि मैं भी कुछ करूं। तो हम खाली पांच जन को हर रोज बात करें कि हमारी 2016 में ये फंक्शन है, कोई मिले, कोई भक्त मिले, कोई ये उसके लिए उसको ये करे कि हमारे kakaji पप्पा जी का ऐसा शताब्दी महोत्सव आने वाला है तो आप उसमें आना, 10 11 12 जून को फंक्शन है तो हम बड़े पैमाने पे ये फंक्शन मनाने वाले हैं, तो आप आना। तो इसी तरह से हमारी बात करने से भी ये हमारी सेवा है। और उससे भी आगे एक सेवा है, वो मेरे पिंटू भाई ने सबके पास ये लोग तैयार करवाया है, वो एक कुछ कूपन बनाई है, वो कूपन की बुक बनाई है। तो वो कूपन की बुक भी एटलीस्ट आप आपके फ्रेंड को या तो किसको दे के उसको कन्विंस करके, उसमें कुछ बड़ी अमाउंट नहीं है, मगर पच्चीस डॉलर ऐसा सब अमाउंट है, वो भी आप उन कलेक्ट करें तो भी वो अपनी सेवा है। क्योंकि फंक्शन वगैरह सब ऐसे तो होता नहीं है, मगर फिर भी ये एक सेवा हो जाती है। हमारे यहाँ मित्र मंडल सब लोग कुछ मूवी देखने को जाते हैं या तो कोई प्रोग्राम देखने को जाते हैं, तो ऐसे ही पैसे दे देते। मगर ऐसे कार्य में अगर हम अपनी भावना से व्यक्त करें और या तो किसी को उसके लिए प्रेरित करें तो भी वो अपनी की सेवा है। तो उसके लिए भी सब कार्य करना ये मेरी, क्योंकि ये हमारा kakaji ने यहाँ आए 1973 में पहली बार जसभाई साहब के साथ आए, और तभी शिकागो में जो कार्य किया दिनकर भाई ने, उसके बारे में बहुत सारे प्रसंग बताते हैं। kakaji कैसे आए, क्या करते थे, हमने बहुत बार वो प्रसंग ये सब सुरदम महोत्सव मनाया तभी drama में भी देखा था कि kakaji कैसे बैठे थे, क्या कर रहे थे, सफरजन उछाल रहे थे, वो सब बात दिनकर भाई बहुत अच्छी तरह से हमें बार-बार बताते हैं। तो इसी तरह से दिनकर भाई ने यहाँ बीज बोया। तो पूरे अमेरिका में ये महोत्सव नहीं मनाने के बजाय शिकागो में मनाने को हमको लाभ मिल रहा है, वो भी हमारा एक बड़ा सद्भाग्य है। तो हमें तो वही उसमें कितना हम जुड़े उतना हमेरी बड़ी सेवा हो जाती है। हाँ। सच्चे हृदय से जुड़े वो बड़ी सेवा है। swaminarayan भगवान के समय में ऐसा है कि ऐसा मौका बार बार आता नहीं। और वो एक बड़े संत पुरुष ने इच्छा की है कि ये हमको करना है, उसमें हम जितना अपना सहकार दे उतना अपना सहकार, इतना अपने ऊपर दृष्टि हो जाती है। swaminarayan भगवान के पास एक भक्त आया, उसने बोला कि मेरे को आप सेवा देनी है, सब संतों को रसोई ब-, रसोई देनी है, तो आप रसोई लो मेरी। और ऐसे करके वो टाइम में 500 रुपया दिया और बोलते हैं संतों को सबको मेरे को दूधपाक पूरी की रसोई बनानी है और वो खिलानी है। तो स्वा-, swaminarayan भगवान ने बोला कि अभी मेरे को ज़रूरत है, ये मंदिर बन रहा है तो उसमें कड़िए का पगार चुकाना है, तो संतों को तो दूधपाक पूरी की कोई ज़रूरत नहीं है, वो रोटला और छाछ खाएंगे तो भी चलेगा, मगर तुम ये पैसा वो सेवा में दे दो। तो बोलते हैं नहीं नहीं, मेरे को तो संतों को दूधपाक पूरी ही खिलाना है। ऐसा करके जिद किया। तो स्वा-, फिर बा-, swaminarayan भगवान भक्त के आगे झुक जाते, तो बोले ठीक है। बाद में बोला इसकी रसोई बनाओ, मगर ये लोभी आदमी है <laughs> तो रसोई बनाएंगे तो खूटेंगी। तो उसने ये सुन लिया, तो उसने भंडारी को बोला कि आप 3 गुनी रसोई बनाना ताकि खूटे ही नहीं। 3 गुनी रसोई बनाई तो भी वो रसोई कम पड़ी। कहना मतलब ये है कि बड़े संत के अभिप्राय में, उसकी इच्छा में अगर हम जुड़ जाएंगे तो वो हमारी भक्ति हो जाएगी, अभिप्राय की भक्ति हो जाएगी। और इसी अभिप्राय की भक्ति करने से हमारा काम, हमारा जो अक्षरधाम में जाने का रास्ता वो सरल हो जाता है और हमारे अंतर में वो जो शांति मिलती है वो अलग मिलती है। इसलिए ऐसे कार्य में इसी तरह से जुड़ना चाहिए। सुधन्वा था, सुधन्वा स्वामी अपना कृष्ण भगवान का भक्त था और बड़ा भक्त था। उसके श्वासोश्वास में श्री कृष्ण श्री कृष्ण श्री कृष्ण श्री कृष्ण श्री कृष्ण होते रहता था और अर्जुन से भी ज्यादा भक्त बड़ा लगता था। भक्ति में अर्जुन से चढ़े ऐसा था और अच्छी भक्ति करता था ऐसा। कृष्ण भगवान को नाम लेने में कभी चूकता नहीं था, मगर कृष्ण भगवान की मर्जी क्या है वो समझने में चूक गया।
तो जब भी अर्जुन अपना अश्वमेघ यज्ञ का घोड़ा लेके वहाँ से हुआ, उसके राज्य में बांधा, तो पहले तो उसने सोचा कि ये भक्त का घोड़ा है तो छोड़ देना चाहिए, मगर बाद में उसकी माँ ने उसको चढ़ाया कि तू क्षत्रिय है, ऐसी तरह से विदाउट लड़ाई करके पूरा सरेंडर हो जाएगा, कैसे चलेगा, लड़ाई करें उनके, तूने मेरा दूध पिया है, ऐसा करके उसको एकदम बत्ती चढ़ा दी। तो कोई ऐसी तरह से भी बत्ती चढ़ा देते हैं। तो हम <laughs> उनका जो अभिप्राय है वो समझना भूल जाते हैं, चूक जाते हैं। तो इससे बड़े संत पुरुष का अभिप्राय समझना कठिन है और उसके हिसाब से वर्तना उससे भी कठिन है। तो उसने फिर सुधन्वा ने बोला ठीक है माँ, मैं लड़ाई करूँगा। तो लड़ाई करी। तो कृष्ण भगवान ने बोला तू भाई लड़ाई क्या कर रहे है, तू कौन है? ते नहीं मेरे को लड़ाई करनी है, ऐसे मैं अश्वमेध यज्ञ ये घोड़े को नहीं छोड़ूंगा। तो कृष्ण भगवान ने अर्जुन को बोला, सामने कृष्ण भगवान है और सामने वो भक्त है। तो अर्जुन को बोला इसका सर काट दो। <laughs> और उसका सर काट दिया। वो काट दिया ना तो भी वो कृष्ण कृष्ण करते करते आया शरण में, इतना तो भक्त था, तो भी भगवान ने उनकी जीत नहीं करवाई, अभिप्राय की भक्ति नहीं समझे। ऐसे हमारे 2016 में बड़े पैमाने पे अच्छी तरह से kakaji पप्पा जी का शताब्दी महोत्सव मनाना है और होएगा वो भी पक्का है। शायद हम उसमें सेवा में जुड़े कि नहीं जुड़े तो भी वो होने वाला है, मगर हम जुड़ेंगे तो हम उसमें निमित्त हो जाएंगे, हम उसके भक्त बन जाएंगे और उसकी हमारे पे बड़ा आशीर्वाद मिलेगा। ये हमारा कार्य है। तो हमें kakaji पप्पा जी का वो ऋण चुकाना है। तो आज हम ऐसी प्रार्थना भी करेंगे, ऐसा ये अंतर से प्रार्थना करेंगे कि kakaji पप्पा जी आपकी सेवा में हम जुड़ पाए। आपने तो कभी कुछ मांगा नहीं है, और kakaji का जब भी हम कुछ महिमा गाने के लिए या तो ऐसा कोई उत्सव मनाने के लिए ऐसी कोई भी इच्छा करते थे तो वो हमेशा वही बोलते थे, मैं, मेरा महिमा आप क्या गाओगे, मेरा महिमा को मैं ही पार नहीं पाता हूँ, तो आप क्या पा, आप क्या गाओगे महिमा, हम्म। और मेरा महिमा आप नहीं गा सकते हो, ऐसा करके वो बात उड़ा देते थे। मगर वो अपना काम वो खुद ही करते और इसी तरह से वही करने वाले हैं, मगर हमें निमित्त बनना है। तो हम आज यही प्रार्थना करने के लिए, सबको ये बताने के लिए हम आए हैं, या तो ये कार्य को यत्किंचित सेवा करने के लिए आए ये कार्य में, ताकि हमें भी दिनकर भाई का और सभी स्वरूपों का आशीर्वाद मिले और हम kakaji पप्पा जी की शताब्दी, जैसे पेरिस में kakaji पप्पा जी की शताब्दी मनानी थी तो वहाँ तो खाली 25 लोग थे। कितने? 25 से 30 भक्त थे, ज़्यादा भक्त भी नहीं थे। राइट अरुण भाई? बहुत कम भक्त। और वो लोगों ने सोचा कि हमको 3 दिन समय मनाना है, और वो मनाया। करीब 1500 से 2000 भक्त लोग वहाँ पेरिस में आए और सब ने इकट्ठे होके इतना अच्छा मनाया कि अपने सतीश भाई चटवाणी वो हो गए कि इतना छोटा पेरिस के भक्त लोग और इसने इतना बड़ा समय मनाया। और उसने सभा में भी वो बात बताई थी। तो कहना ये है कि हमें तो हाँ हाँ गड़तल करनी है और उसके लिए हमें तैयार होना है। और kakaji की समैया, kakaji की जो ये उत्सव, शताब्दी उत्सव सच्चे अर्थ में मनाने के लिए दिनकर भाई ने वो क्या बोलते हैं लोग वो निकाला सूत्र कि गुणातीत चलो आओ सौ भेगा मળી गुणातीत भावना प्रगटावीए। वो हमारा मेन गोल है। और इसी तरह से गुणातीत भावना प्रगटा के ये समय मनाना है, वो सबसे है। हम जो भी थोड़े से भी जुड़े हैं, जो जो उसमें जुड़े हैं, उसको वो भावना प्रगटानी है। और गुणातीत भावना कोई सामान्य बात नहीं है। आज हम अभी स्वामी जी के साथ आ रहे थे, स्वामी जी उसके बारे में बताएंगे कि व्हाट इज़ गुणातीत। वो गुणातीत भावना प्रगटानी मीन्स क्या, और उसके maharaj के साथ में इतने सारे भक्तों का कैसा कैसा प्रसंग है वो बताएंगे। हमारे हरिप्रसाद स्वामी जी बोलते हैं कि गुणातीत हमारी सबकी लैंग्वेज क्या है, किसी की गुजराती है, किसी की इंग्लिश है, किसी की मराठी है, किसी की हिंदी है, सब अपनी अपनी भाषा बोलते हैं। मगर गुणातीत की लैंग्वेज क्या है? गुणातीत गुजराती बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? काठियावाड़ी। मगर गुणातीत की भाषा है दासत्व की, दास भाव की भाषा है, दासत्व भावना की भाषा है। और वो दासत्व भावना प्रगटाना, उसके लिए हमें बहुत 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 ये मन का, बुद्धि का, हमारा ये सब का जीरो करना होगा, तभी हो सकते हैं। नहीं तो ऐसे दास भाव प्रगटता नहीं है। ऐसे maharaj के टाइम में ऐसे भक्तों थे, स्वामी जी तो साक्षात उसके है, दिनकर भाई उसके साक्षात स्वरूप है दासत्व भाव के। और ऐसे gunatit स्वरूप वो हमेशा ऐसे दासत्व भक्ति से जीवन जीते हैं। हमें अभी एक प्रसंग सुन रहा था, तो उसमें स्वामी जी हमें जो भावना रखनी है वो कैसी रखनी है, हम जो भी देखते हैं, हमारे आजू बाजू में जो सब प्रसंग बनते हैं, उसमें हमारी भावना ये दासत्व भावना की बात वो होती है, होएगी तो हमारे अंदर में वो भावना प्रगटेगी। तो स्वामी जी एक बार सुबह में प्रदक्षिणा करना था, तो तभी कोई मंदिर छोटा था कि ये मंदिर था ऐसा, वो मंदिर के अंदर दो भक्त सोए हुए थे और बच्चे थे, ये अपने महेंद्र भाई वैदराज के दो लड़के थे, वो सो गए, सोए थे। तो जैसे ही स्वामी जी आए तो सब लाइट चालू करते हैं ना कि हाँ चलो लाइट चालू करो, स्वामी जी आए, ये सब चालू करते। तो स्वामी जी ने देखा कि वो दो लड़के सोए हैं। स्वामी जी ने बोला कुछ लाइट वाइट चालू करने की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे ही, मेरे को खाली प्रदक्षिणा करनी है तो मैं करता हूँ। स्वामी जी ने वो प्रदक्षिणा पूरी मंदिर की प्रदक्षिणा इसी तरह से करी और दो लड़के बीच में सोए थे, वो सोए रहे। बाद में प्रदक्षिणा करके स्वामी जी ने चले, बाद में बोले आज मैंने अक्षर पुरुषोत्तम maharaj की प्रदक्षिणा करी। <laughs> वो, वो लड़का नहीं देखा उसने, उसने देखा कि ये अक्षर पुरुषोत्तम maharaj का स्वरूप है, ऐसा मान के प्रदक्षिणा करी। तो ये भावना कैसी, हमें ऐसा भाव नहीं होता है, और वो सच्चा दासत्व भावना है। हम कोई छोटे से छोटे भक्त को भी ऐसी भाव से नहीं देखते। हमारे दिनकर भाई है, वो ऐसा भावना से जीवन जीते हैं, ऐसी दासत्व भक्ति का हमें दर्शन कराते हैं। तो हम ऐसे भावना से जीवन जीना है। कभी कभी वो स्वामी जी ने, वो पहला स्वामी जी 85 में आए यहाँ, तो दिनकर भाई स्वामी जी के साथ किधर विचरण में जा रहे थे, तो वहाँ कुछ मिल्क जूस का बड़ा ग्लास सबके लिए आया था, तो दिनकर भाई को भी दिया, दिनकर भाई ने वो पिया। बाद में स्वामी जी ने दिनकर भाई को दूसरा मिल्क जूस का ग्लास दिया, लो दिनकर भाई पियो। स्वामी जी को मालूम था कि दिनकर भाई ज़्यादा पी नहीं सकते, फिर भी एक ग्लास पी लिया था, दूसरा दिनकर भाई पी गए। फिर स्वामी जी बोलते हैं कि आपको ये ज़्यादा हो गया नहीं, तो दिनकर भाई तुरंत बोलते हैं, इमीडिएट जो बोलना वो बहुत बड़ी बात है। तुरंत बोलते हैं स्वामी ये ज़्यादा नहीं हुआ, पहला था ना वो ज़्यादा था, क्योंकि ये दूसरा स्वामी जी का प्रसाद था। तो बोलते हैं ये ज़्यादा नहीं है, पहला पिया वो ज़्यादा था। तो ऐसी जो भावना, ऐसी जो दृष्टि, वो दासत्व भक्ति का ये है। भगवान के भक्त का पक्ष रखना, भगवान के भक्त के लिए जीवन जीना, वही भक्ति करना, वो पक्ष है। और ऐसे हर एक छोटे बड़े भक्त के साथ ऐसे gunatit स्वरूप जीते हैं। ऐसे kakaji के भी कई एग्जाम्पल है। छोटे छोटे भक्त होते हैं, उसकी भी वो kakaji सेवा करने के लिए हमेशा तत्पर रहते थे। कोई भी भक्त आया वो मेरे लिए सर का मुगट है। एक बार एक भक्त आया और kakaji मानते थे कि तारदेव में मेरे पास आया तो उसको मालूम नहीं है तुम किसके पास आया हो, मगर मुझे तो पता है कि वो किसके पास आया है। तो ऐसे करके वो भक्त आया, kakaji बैठे थे, वो सामान्य भक्त था, कोई swaminarayan का भी इतना ज़्यादा नहीं था, मगर kakaji के पास आके बैठा और अपनी सब सारी बातें बोलने लगा। बोलते ये स्वामी जी है, मेरे लड़के को साधु बना रहे हैं, मेरा लड़का एक ही है, ये ऐसा इसको कैसे साधु बनाते हैं, ऐसा वैसा करके एक घंटा बात किया। एक तो उसका मगज भी अपसेट था और वो पागल जैसा ही था, ऐसा देखेगा तो। मगर kakaji ने शांति से उसकी एक घंटा बात सुनी। उसने क्या उसमें देखा होगा। और बाद में बोलते हैं कि मैं अभी स्वामी जी को फोन करता हूँ, अगर स्वामी जी बोले तुम्हारे लड़के को साधु बनाना है तो मैं स्वामी जी को बोलता हूँ मत बनाना। तो बोलते हैं तो फिर ठीक है। ऐसा करके स्वामी जी को दोपहर को साढ़े बारह एक बजे kakaji ने फोन लगवाया। फोन लगा के स्वामी जी को बात किया और स्वामी जी को बोला कि ये आए हैं, उसके लड़के को आप साधु बनाने वाले हो। स्वामी जी बोले मैं बनाने वाला ही नहीं हूँ। <laughs> उसको फिर बात खत्म हो गई, मगर एक घंटा बात तो सुनी, वो ऐसे भाव से सुनी कि वो मेरे लिए वो सेवा है। और ऐसी सेवा करने में kakaji, पप्पा जी, स्वामी जी ऐसे gunatit स्वरूप हो, ऐसे संतों, ऐसे कई भक्तों हमारे लिए आदर्श है। और हम ऐसी gunatit भावना प्रगटा के kakaji का, पप्पा जी का यह शताब्दी महोत्सव मनाना चाहते हैं। और ऐसे हम सब तैयार हुए, उसके लिए dinkar भाई वगैरह सब यहाँ जो परिश्रम कर रहे हैं, उसका इसके पीछे हेतु एक ही है कि हम अंदर अंदर एक दूसरे का ऐसा महात्मा से जीवन जिए और ऐसे दासत्व भाव से जीवन जिए। इसके लिए हर रोज हम सुबह शाम ऐसी प्रार्थना करें, प्रेयर करें और उनके जो ये अभिप्राय का कार्य है उसमें सच्चे हृदय से, सच्चे दिल से जुड़े। यही सभी भक्तों के चरणों में और सभी gunatit स्वरूपों के चरणों में प्रार्थना करते हैं कि सबको ऐसा बल, बुद्धि और प्रेरणा मिले। आज विजय स्वामी भी हमको थोड़ा लाभ देंगे, दिनकर भाई का भी आशीर्वाद लेना है और हमें ये पंद्रह बीस दिन इसी तरह से, उसमें ही पंद्रह बीस दिन नहीं मगर दो हज़ार सोलह की जून तक इसी तरह से एक्टिव में रहना है। हर रोज कुछ करना है, हर रोज थोड़ा सा भी करेंगे तो छोटा छोटी बूंद से पूरा सरोवर भर जाता है और इतना काम होता है। तो हम थोड़ा सा ऐसा कार्य में जुड़े और इसके लिए जागृत होए। यही हे maharaj, हे स्वामी, हे kakaji, हे पप्पा जी, सब हमें बल, बुद्धि और प्रेरणा दे, यही प्रार्थना है। सबको बहुत बहुत दर्शन हुआ, इसके लिए भी बहुत बहुत खुशी हुई। सबको जय swaminarayan, सहजानंद स्वामी maharaj की। जय।